मिडल नाइंटीन सेंचुरी से जो है शुरुआत हुई टैनरीज की अरली नाइंटीज में करीब 170 के करीब टैनरीज थी और आज उनकी संख्या बढ़ के 400 से अधिक हो गई है और ये सारी टैनरीज कानपूर के एक छेत्र में जाजमव में इस्थित हैं और ये जाजमव गंगा के किनारे इस्थित है और टैनरीज के कारण जो है गंगा दूसित हो रही है टैनरीज का वेस्ट वाटर सीधे गंगा में जाता है टैनरी वेस्ट वाटर इस डेडली कॉप्टेल और केमिकल यहां पे ट्रीटमेंट के बाद वेस्ट वाटर का उप्योग इरिगेशन के लिए होता है तो उसका असर जो है क्रॉप प्रोड़क्टिविटी पे और स्वाइल पे भी है है मैं सन्धिराशी में कानपुर आया कानपूर में अपनी गुजर बसर कर रहा है अपने परिवार अपने बच्चों के साथ में यहां पर सबसे जधा परफोप है डेरिया का क्योंकि परधूसित पानी हम लोग पीते हैं अगर कहीं भी पानी लाकर रखेंगे थोड़ी देर के अंदर पीला पंच आ जाता है क्योंकि उसके अंदर केमिकल आ जाता है कि एटी कि पानि पानी पड़नी एक आखों मैं लगे कि आपके केमिकल का पानी के बच्चे सब करी आखों में भर जाता हुआ कि अ कि कानपूर में लेबर्स को यहां बहुत कोई ऐसी चिकायत नहीं है और लेबरों को कम से कम 15,000 रुपए से कम किसी की अर्णिंग नहीं होती है क्योंको जादा पैसा मिलता है इसलिए लोग यहां खुशाल है काम कभी चलता कभी नहीं है कि अलता है पांच दस अजार कभी कमाले ते कभी मैनों बैठे रहते हैं उनका कोई कॉट्रेक्ट नहीं है कि सालों काम करेंगी अच्छे मेने काम करेंगे यह दो मैने काम करेंगे कि अज़ा पर मद्दूर भाई है बहुत से मद्दूर है यहां पर जो दनिया इस्तिति हमसे भी दनिया इस्तिति में गुजर बसर कर रहा है जिसको एक टाइम खाता है तो दूसरे टाइम के लिए उस्चना परता है कि सोचरे काम मिलेगा कि नहीं अब हम लोग चलो भाई अंगूठा चाब हो गए कहीं कुछ नहीं किया लेवरी करके खलाया पिलाया बच्चों पाला पोसा गरीवी में जैसे पाया उसे करा हरा आदमी सोता मेरे बच्चे खुसाल रहे घर पर विवार पढ़या रहे अगर हम लोग चाहें भी बच्चों क में ही रह जाते हैं बच्चे और यह ना तो रेसिडेंशियल एरिया है और ना यह तो इंडस्टियल एरिया है दोनों मिक्स है तो लोगों के रहने की अगर अलग से बिवस्ता हो वर्कर्स के और वहां पर उनको बेसिक एमेनिटीज मिलें तो उनके इस्थिति में सुधार लाया जा सकता है प्लस उनके वेजेज बढ़ाया जाएं और उनका जॉब पर्मानेंट किया जाएं सेप्टी गेर्स उनको प्रदान किये जाएं ताकि जो हजार्डस केमिकल से उससे उनका बचाव हो सके दो बढ़ाय माने से उनका जाएं जाएं तो उनका बचाव हो सकता है झाल झाल